नमस्कार साथियों, मैं सत्यपाल चौधरी आप सभी के सामने फिर एक बार हाजिर हूं prep n crak के इस ऑनलाइन स्टडी YouTube channel पर। साथियों, आज फिर मैं आपके लिए एक मॉडल पेपर लेकर आया हूं SSC के एमटीएस के लिए, जो आपके लिए बहुत ही कारागार साबित होगा, आपके एग्जाम में आपकी बहुत अच्छी हेल्प कर सकता है साथियों, इसलिए मेरे साथ बने रहिए, ठीक है। और बहुत ही शानदार सेशन आज का होने वाला है, बहुत ही शानदार, बहुत ही चुनिंदा प्रश्न मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं साथियों, जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। एक एक प्रश्न को बड़े ध्यान से और बड़ी आराम से देखना है, कौन से प्रश्न में क्या लॉजिक लग रहा है, क्या ट्रिक कौन से टॉपिक प्रश्न में लग रही है साथियों, ठीक है। स्टार्ट करते हैं पहला प्रश्न। एक निश्चित कूट भाषा में यदि रोटी को मक्खन कहा जाता है, मक्खन को खून कहा जाता है, खून को पानी कहा जाता है, पानी को पनीर कहा जाता है और पनीर को टोनर कहा जाता है, तो किसका रंग लाल होता है? देखो मेरे साथियों, खून का रंग होता है लाल। Good evening Anshu ji, good evening, ठीक है। खून का रंग कैसा होता है? लाल। और खून को क्या कह रहा है? खून को क्या कह रहा है? पानी। इसलिए पानी का रंग कैसा हो जाएगा? लाल हो जाएगा। B option is correct answer, ठीक है। नेक्स्ट, एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी अपने साथियों को, जो जो भी SSC MTS का एग्जाम देना चाहते हैं और चाहते हैं कि अच्छा नंबर लेके आए, वो सभी एक बार इस वीडियो को जरूर देखें मेरे भाई। उस विकल्प का चयन करें जो पांचवी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरी संख्या पहली से। इन दोनों में जो रिलेशन है, ठीक है, वैसा ही इनमें होना चाहिए, ठीक है। जिस प्रकार दूसरी संख्या पहली से संबंधित है और चौथी संख्या तीसरी से, और जो इनमें रिलेशन है वैसा उसमें होना चाहिए आठ में। Good evening Ashok, good evening भाई, ठीक है। देखो 21 और आगे दे रखा है बानवे सौ इकसठ, सत्रह और आगे दे रखा है उनचास सौ तेरह। आठ के बाद क्या आएगा? आठ के बाद क्या आएगा? देखो मेरे भाई, आठ के बाद क्या आएगा मैं बता देता हूं। 21 का क्यूब होता है बानवे सौ इकसठ, इक्कीस की घात तीन, इक्कीस का क्यूब क्या होता है? बानवे सौ इकसठ, इक्कीस का क्यूब, ठीक है। सत्रह का क्यूब क्या होता है? सत्रह का क्यूब होता है उनचास सौ तेरह। आठ का क्यूब कर दो, आठ का क्या कर दो? क्यूब, और आठ का क्यूब होता है पांच सौ बारह, ठीक है। आठ का क्यूब क्या होता है? पांच सौ बारह होता है। कौन सा ऑप्शन दे रखा है? ए। <clears throat> नेक्स्ट देखो, दी गई आकृति के उस सही दर्पण प्रतिबिंब का चयन करें जो दर्पण को आकृति के दाईं ओर रखने पर बनता है। ये एक मिरर दे रखा है और इधर <clears throat> इमेज बनेगी। क्या बनेगी? इमेज कहां बनेगी? मिरर इधर है तो इमेज कहां बनेगी? इधर। देखो मेरे भाई, इस ये उठ के कहां जाएगा? इधर जाएगा। तो ये वाला जो पार्ट है ना, ये कैसा बनेगा? ये यहां बनेगा। कहां बनेगा? यहां पे बनेगा ऐसा। कहां बनेगा? ऐसा। यहां बनना चाहिए, इस और इसका मुंह होना चाहिए। कौन से ऑप्शन में दे रखा है? देखो इसमें नहीं है, ठीक है। इसमें है क्या? इसमें ऊपर है, इसमें भी नहीं है, इसमें ऊपर कर दिया, इसमें भी नहीं है। ये रहा ये ऑप्शन, देख लो। जब इसको ऐसे घुमाओगे ना, इधर घुमाओगे, मिरर इमेज में क्या होता है? चीजें बाएं से दाएं घूमती है। कहां घूमती है? बाएं से दाएं। इसको इधर से घुमा के इधर रख दो, इधर घुमा के रखोगे तो कहां जाएगा? ये रहा, ठीक है, सी ऑप्शन। नेक्स्ट देखो, आप भी मेरे साथ साथ प्रश्न करने की कोशिश करें मेरे भाई, ताकि आपको आसानी रहे, पता लगे कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। कोई भी कार लाल नहीं है, क्या कह रहा है? कोई भी कार लाल नहीं है। यहां पहले कार बनाओ, फिर एक लाल बनाओ। क्या बनाओ? लाल। ये क्या है? ये कार है, और ये क्या है? लाल है। ये क्या कह रहा है? कोई भी कार क्या नहीं है? लाल, अर्थात एक भी कार लाल में नहीं जाएगा। ठीक है, दोनों में क्या दे रखी है? रेस्ट्रिक्शन दे रखी है, बाध्यता दे रखी है। फिर कह रहा है सभी लाल नीले हैं। सभी लाल क्या हैं? नीले हैं। सभी लाल को नीले के अंदर रख दो, सभी लाल नीले हैं। ठीक है भाई, सभी लाल नीले हैं तो लाल अंदर और नीला बाहर आएगा। ठीक है, कुछ नीले कार नहीं है। देखो मेरे भाई, कुछ नीले कार नहीं है, बिल्कुल सही बात है। जो लाल के अंदर जा रहे हैं वो नीले कार नहीं होंगे। ठीक है, सही हो गया ये तो। फिर क्या कह रहा है? कोई भी लाल कार नहीं है, कोई भी लाल कार नहीं है, ये भी सही है। कोई भी लाल कार है क्या? नहीं है। दोनों ऑप्शन क्या हो जाएंगे? सही हो जाएंगे। कौन सा ऑप्शन दे रखा है? निष्कर्ष एक और दो दोनों अनुसरण करते हैं। ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो मेरे भाई, छह व्यक्ति A B C D E F और A B C D E और एफ एक आयताकार मेज के चारों ओर मेज के केंद्र की ओर मुख करके बैठे हैं। ठीक है ना, दो व्यक्ति प्रत्येक लंबी भुजा पर बैठे हैं। एक आयत बना लो, क्या बना लो? एक आयत। ठीक है, दो व्यक्ति कहाँ बैठे हैं? लंबी भुजाओं पर। एक यहाँ पे बिठा दो, एक यहाँ पे बिठा दो। ठीक है, फिर क्या कह रहा है? एक एक व्यक्ति प्रत्येक छोटी भुजा पर बैठा है, एक यहाँ बैठेगा और एक यहाँ बैठेगा, केंद्र की ओर मुंह है, सेंटर है दोनों का। ठीक है, नेक्स्ट देखो फिर क्या कह रहा है, डी एफ के सामने बैठा है और ए ई ए की भुजा पर है। डी एफ के कहां बैठा है? सामने। पहले डी एफ के सामने बैठा है ना, इसको अलग लिख लो। कहां बैठा है? डी एफ के सामने बैठा है। फिर क्या कह रहा है? ए और ई ए की भुजा पर बैठे हैं। ए और ई कहां बैठे हैं? ए की भुजा पर। ए और ई को यहां बिठा दो। फिर उसके बाद क्या कह रहा है? देखो जैसा क्वेश्चन में ऑर्डर दिया गया है ना, वो ऑर्डर फॉलो करते रहो, अरेंजमेंट अपने आप हो जाएगी मेरे भाई। वो जितना कहता जाए उतने करते जाओ और सीखो, देखो कैसे होती है। डी एफ के सामने बैठा है, ई ए और ई ए की भुजा पर बैठे हैं, न तो बी और न ही ई डी के बगल में बैठे हैं। बी और ई डी के बगल में नहीं बैठे भैया। क्या कह रहा है? जो डी है ना उसके बगल में ना तो ई है और ना क्या है बी। बी और ई डी के बगल में नहीं है। देखिए ई आ गया तो डी को मैं यहां बिठा देता हूं एक बार, फिर एफ कहां जाएगा? इसके सामने आ जाएगा। अब बी है ना, बी ना तो इधर है और ना इधर है, डी के बगल में आया क्या? नहीं आया, ना बी आया और ना ई आया। बी और ई डी के, बी और ई डी के बगल में नहीं है। ठीक है, बगल में ए और ई ए की बजाय बैठे, न तो बी और न ही ई डी के बगल में। ठीक है भैया, डी के बगल में नहीं है। ठीक है ना। फिर क्या कह रहा है?
सी डी के दाईं ओर बैठा है, सी डी के कहां बैठा है? दाईं ओर, मुंह इधर है, सी डी के दाईं ओर बैठा है, दाईं ओर तो इधर, ठीक है। डी यहां भी आ सकता है, नहीं आएगा। सी डी न तो बी और न ही ई, डी के बगल में, ठीक है, बी और ई डी के बगल में नहीं है, ठीक है, ई डी इधर आएगा नहीं। फिर क्या कह रहा है? सी डी के दाईं ओर बैठा है, सी डी के दाईं ओर बैठा है, यहां बैठा दूं क्या? यहां बैठा दिया, ठीक है। फिर क्या कह रहा है? सी डी के दाईं ओर, ठीक है, बैठा है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सी एफ के बाईं ओर दूसरे स्थान पर है, सी एफ के बाईं ओर दूसरे स्थान पर, सही है तो। फिर क्या कह रहा है? ई सी के सामने बैठा है, ई सी के सामने बैठा है, नहीं बैठा है, तो बी रह गया ना, बी और यहां आ जाएगा, ठीक है। फिर क्या कह रहा है? सी एफ के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है, सी बैठा है क्या एफ के बाईं ओर दूसरे स्थान पर? ये रहा एफ, एफ के दूसरा, गलत हो गया है तो नहीं होगा भैया। सी और ई, ई सी के सामने बैठा है, ई सी के सामने नहीं है, ई सी के सामने कौन है? बी है, दोनों गलत हो जाएंगे, नहीं तो एक और नहीं दो, ठीक है, दोनों ही गलत हो जाएंगे। आशीष कुमार मिश्रा गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग, ठीक है। नेक्स्ट देखो मेरे भाई, उस विकल्प का चयन करें जो पांचवें अक्षर समूह से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा अक्षर समूह पहले से है, ठीक है। और चौथा, इन दोनों में जो रिलेशन है, ठीक है, इन दोनों में जो रिलेशन है वो इसका किसके साथ होगा। देखो ए दे रखा है और बी दे रखा है, फिर क्या दिया है? जेड जेड, फिर ए में प्लस दो किया है सी आ गया, और बी में प्लस दो किया है क्या आ गया? डी आ गया। जेड में क्या किया? माइनस वन, और यहां भी जेड में क्या किया? माइनस वन। ई का देखो, ई क्या आता है? पांच, अच्छा दो प्लस दो प्लस दो किया है, ठीक है, यहां क्या कर दिया? प्लस दो, पांच और दो सात, यहां भी एफ और जी प्लस वन, प्लस दो प्लस वन कर रहा है, प्लस दो प्लस वन कर रहा है, इसमें क्या कर दो? प्लस दो कर दो। आई कितने पे आता है? नौ, और नौ में प्लस दो किया तो नौ में प्लस दो कर दो, नौ और दो ग्यारह, ग्यारह पे क्या आ जाएगा? के, ठीक है। वी, अभी यहाँ देखो क्या किया है, माइनस वन किया है, जेड में से एक गया तो वाई, एक्स में से एक गया तो डब्ल्यू, ठीक है, यहाँ एक माइनस वन करना है, वी में से एक गया तो यू, फिर यहाँ माइनस वन करना है, क्या करना है? प्लस वन करना है, क्या करना है? Plus one, plus two, F और प्लस टू, ठीक है, प्लस टू कर दो, जे दस पे और दो पे क्या आ जाएगा? एल, दस और दो बारह पे एल। फिर बी में क्या करना है, बी में क्या करना है, देखो माइनस वन, क्या करना है? माइनस वन, बी में से एक किया तो यू, के यू एल यू, कौन सा ऑप्शन दे रखा है? Mangesh video, good evening sir भाई, good evening Ashish ji, K U L U B option सही है भाई, बी, ठीक है। नेक्स्ट देखो, I am late join class, कोई बात नहीं भाई, लेट ज्वाइन किए तो पीछे क्लास देख लेना आप, है ना, और और भी क्लासें पढ़ी हैं आपकी यूट्यूब पे, देख लेना। एक निश्चित कूट भाषा में टॉपिक्स को यह कहा जाता है और ग्रेथ को यह लिखा जाता है, तो उसी भाषा में B A N D E F को क्या लिखा जाएगा? देखो T O P I C S दे रखा है, Q A G O N S दे रखा है, ठीक है। कैसे कोडिंग हो सकती है, कोडिंग कैसे हो सकती है, देखो ऐसे हो सकती है, इन दोनों में कर देता हूं, आमने सामने लिख रहे हैं दोनों, ठीक है। ये जी है, ये एफ है, क्या किया है, माइनस वन किया है पीछे से, क्या किया है पीछे से माइनस वन, ये आर है, ये क्यू है, फिर माइनस वन किया है, डी में से एक गया, सी ई में से एक गया तो डी, माइनस वन किया, फिर माइनस वन किया, फिर माइनस वन किया। फिर देखो ए दे रखा है और वाई दे रखा है, ए में से दो जाएगा माइनस का तो क्या बचेगा, वाई, टी में से दो गया तो आर, टी बीस पे और आर अट्ठारह पे, और एच, एच में से दो गया तो एफ माइनस दो। पहले तो क्या किया है, माइनस वन माइनस वन किया है, फिर क्या किया है, माइनस टू माइनस टू किया है। माइनस वन कर दो पहले, बी में से माइनस वन किया तो क्या बचेगा, ए, कहां बचेगा लेकिन ये पीछे बचेगा। ए में से माइनस वन किया तो क्या बचेगा, जेड बचेगा, ठीक है। और एन में से माइनस वन किया तो क्या बचेगा, एम बचेगा। फिर करना है माइनस टू, डी में से माइनस टू किया तो क्या बचेगा, बी बचेगा, ठीक है। ई में से माइनस वन किया, माइनस टू किया तो क्या बचेगा, सी बचेगा। एफ में से माइनस टू किया तो क्या बचेगा, डी बचेगा। D C B M Z A, कौन सा ऑप्शन दे रखा है, D C B M Z A, B option is correct answer, ठीक है। आराधना कुमारी, ठीक है, Aradhana ji good evening, good evening भाई, ठीक है। देखो वीडियो को एक बार शेयर कर दीजिए, जो भी आपके साथी कोचिंग कर रहे हैं ना, जो भी साथी आप लोगों के चाहते हैं कि भाई उनका एमटीएस क्लियर हो जाए, है ना, वो मेरे साथ जुड़े रहे। मैं गारंटी देता हूं कि एमटीएस क्लियर हो जाएगा, reasoning के सारे प्रश्न आपको इनमें से मिल जाएंगे मेरे भाई, ठीक है ना। पी दे रखा है, एन दे रखा है, पी में कैसे, पी से एन कैसे आता है, माइनस टू करने पर। पी सोलह पे और चौदह पे क्या आता है, एन आता है। यहाँ क्या दे रखा है, चार, दो का स्क्वायर है और तीन, तीन का स्क्वायर क्या है, नौ। फिर क्या दिया है, एम, एम के बाद के दिया है माइनस टू, ठीक है। ये तेरह पे आता है, ये ग्यारह पे क्या किया है, माइनस दो, ये चार का स्क्वायर और ये पांच का स्क्वायर। फिर क्या दे रखा है, जी, जी में से माइनस टू कर दो, सात में से पांच गए तो सात में से दो गए तो पांच पे क्या आएगा, ई आएगा। सात का स्क्वायर अब किसका आएगा, आठ का, आठ का होता है चौसठ, ई सॉरी चौसठ होता है, क्या होता है, चौसठ, ई चौसठ, जिस भी ऑप्शन में वो आंसर सही है, कौन सा है, बी ऑप्शन, ठीक है। करने की कोशिश करो, हाँ सही है भाई आराधना जी, आपका बिल्कुल ठीक आंसर है। ये देखो, दिए गए विकल्पों में से उस आकृति का चयन करें जो नीचे दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। पहले एरो दे रखा है, फिर हैज दे रखा है, एरो के ऊपर क्या दिया है, हैज, फिर एरो को ऊपर ले गया, हैज इधर और जे इधर, फिर उसके बाद एरो यहीं पे है, हैज और जे को नीचे ले गया, फिर के ले आया, ठीक है। फिर उसके बाद एरो नीचे ले आया, हैज जे और के और एल। देखो एरो कहाँ आएगा, यहाँ पे आएगा, एरो के ऊपर क्या आएगा, हैज आएगा, हैज के ऊपर क्या आएगा, के आएगा, हैज के ऊपर क्या आएगा, हैज के ऊपर जे आएगा भाई, जे चल रहा है ना साथ में, हैज के ऊपर क्या आएगा, जे, और एल कहाँ आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा। जॉन सा ऑप्शन दे रखा है, चेक कर लो, एरो हैज जे, जे के बाद अब देखो क्या आया है, J K L, J K L, J K L दे रखा है, एरो और हैज दे रखा है, ये रहा एरो हैज जे के एल, ठीक है। ये नहीं होगा भैया, एल कहाँ आएगा, यहां पे आना चाहिए, एरो हैज जे के और एल, ठीक है। Arrow has J K L, arrow has J K J L दे रखा है, के नहीं आएगा, हैज दे रखा है, नहीं आएगा। एरो इसको नहीं मानना चाहिए, एरो कहाँ आना चाहिए, इसमें, फिर उसके ऊपर क्या आना चाहिए, has. Arrow has J K L, arrow has J K L, इसमें ही दे रखा है, एरो हैज जे के और एल, ये रहा सी ऑप्शन, ठीक है ना, दिख रहा है। सर आपकी टेलीग्राम आईडी क्या है? टेलीग्राम आईडी, टेलीग्राम आईडी भैया <clears throat> नहीं है मेरी, ठीक है, आप यहीं जुड़े रहो। हाँ आठ गुणा आठ चौसठ सही है आराधना जी का। आराधना जी आप यहीं जुड़े रहिए मेरे साथ, ठीक है। मैं आपको यहाँ रोज नौ का सी, हाँ नौ का सी सही है, ठीक है, जुड़े रहिए सारे साथी। और वीडियो को शेयर और कर दीजिए भाई, जो भी आपके साथी हैं जो एमटीएस की तैयारी कर रहे हैं वो यहाँ रोज मेरे साथ आए, ठीक है। चालीस दूनी अस्सी, चालीस दूनी अस्सी, फिर अस्सी से दो सौ कैसे आया, अस्सी को दो पॉइंट पांच से गुना कर दो, <clears throat> अस्सी दूनी एक सौ साठ और एक सौ साठ चालीस का आधा, अस्सी का आधा चालीस, एक सौ साठ और चालीस क्या हो जाएंगे, दो सौ हो जाएंगे। फिर दो सौ को तीन से गुना कर दिया, क्या आ गया, छह सौ आ गया। देखो दो गुना ढाई गुना फिर तीन गुना, फिर कितना गुना किया है, तीन गुना, अब कितना करेगा, साढ़े तीन गुना। देखो करके देखो, छह तिया अट्ठारह सौ, अट्ठारह सौ में तीन सौ और जोड़ क्या आ जाएगा, इक्कीस सौ आ जाएगा। अब इक्कीस सौ को किससे गुना करेगा, चार से गुना करेगा। देखो पहले दो गुना किया, फिर क्या किया, दो गुना किया, फिर क्या किया, ढाई गुना किया, फिर तीन गुना, साढ़े तीन गुना, अब चार गुना करेगा। इक्कीस को चार से गुना करोगे तो इक्कीस चौक चौरासी सौ आ जाएगा। क्या आ जाएगा, चौरासी सौ आ जाएगा, ठीक है मेरे भाई। सर जी आपकी पीडीएफ के लिए आपकी टेलीग्राम आईडी पूछ रही हूँ, पीडीएफ आपको वीडियो के लिंक में मिल जाएगी भाई, है ना, यही मिल जाएगी वीडियो के लिंक में आपको। नेक्स्ट देखो, और वीडियो आपके पास यही, ठीक है, वीडियो को देख लिया करो आप। अड़तालीस सौ नहीं आएगा, चौरासी सौ आएगा भाई, है ना। उस विकल्प का चयन करें जिसमें दी गई आकृति अंतर्निहित है। ऐसा कोई विकल्प ढूंढिए जिसमें आपको ऐसा मिल जाए, ठीक है। इसमें तो कहीं मिलेगी नहीं मुझे, कहीं भी नहीं है इसमें तो, ठीक है। और इसमें अगर मैं देखूं तो यहां भी नहीं दिख रही, यहां भी नहीं है। इसमें चेक कर लेते हैं मेरे भाई, ऐसी इमेज बननी चाहिए। देखो मैं दिखा रहा हूं आपको, ये लेके आए, जगह खाली है, फिर ये उधर गया, फिर ये ऊपर गया और ये रहा, दिख गई ना सेम ऐसी इमेज, ऐसी की ऐसी इमेज दिख रही है ना आपको, ठीक है। सी हो जाएगा। मंगेश जी सही है आपका, ग्यारह का सी सही है भाई, ठीक है, सी ऑप्शन। नेक्स्ट देखो, दी गई विकल्प में उस संख्या का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। एक सीरीज का प्रश्न दे रखा है मेरे भाई, ठीक है, करके बताइए क्या होगा।
कोशिश करो करने की, अप्रोच लगाओ, क्या लग सकती है, बहुत आसान सवाल दे रखा है। इधर देखो 12 से 25 कैसे बन सकता है, या तो 12 में 13 जुड़ जाए, 12 में मनीष ये जो चैनल है उसी नाम पर है टेलीग्राम आईडी, ठीक है। 12 पे क्या है 25, 12 से 25 कैसे आ सकता है, तो 13 जोड़ दो, या 12 को 2 से गुना करके 1 जोड़ दो। देखो 12 गुणा 2 प्लस 1, 12 दूनी 24 और 1 25, 25 से 51 कैसे आ सकता है, गुणा 2 प्लस 1, 25 दूनी 50 और 1 51, 51 से 103 कैसे आ सकता है, 51 को 3 से गुणा 2 से गुना कर दो और 1 जोड़ दो, इक्यावन दूनी 102, 102 में 1 जोड़ा तो 103, 103 से 207 ऐसी आएगा, गुणा 2 प्लस 1, 103 और 103 कितने हो गए 206, 206 में 1 जोड़ा तो 207, 207 को 2 से तो गुणा कर दो और 1 जोड़ दो, 207 को जब आप 2 से गुणा करोगे तो 400 कितने आ जाएंगे 14, 414, और 414 में प्लस 1 और करना है, प्लस 1 तो क्या आ जाएगा 415। कौन से ऑप्शन में दे रखा है, ये रहा बी ऑप्शन, ठीक है, 12 का बी सही है भाई बिल्कुल। नमस्ते कन्नू शर्मा जी, नमस्ते, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, सात लड़कियां हैं भैया, G one, G two, G three, G four, G five और जी सिक्स और जी सेवन, एक पंक्ति में उत्तर की ओर मुख करके बैठी है, आवश्यक नहीं है कि इसी क्रम में हो, ठीक है भैया। जी फोर जी वन के दाईं ओर पांचवें स्थान पर बैठी है। पहले तो एक पंक्ति बना लेता हूं, फिर वो क्या कह रहा है, जी फोर जी वन के दाईं ओर पांचवें स्थान पर बैठी है। पहले जी वन बिठाते हैं, सेकंड पर्सन को बिठाते हैं पहले, यहां कौन बैठी है, जी वन। अब जी वन के दाईं ओर चौथे स्थान पांचवें स्थान पर बैठी है, ठीक है, तो 1 2 3 4 और 5, यहां पे कौन आ जाएगी, जी फोर। यही कह रहा है जी फोर जी वन के दाईं ओर पांचवें स्थान पर बैठी है। जी फोर किसी भी छोर पर नहीं बैठी, जी फोर किसी भी छोर पर नहीं, इसका मतलब इसके आगे एक या दो आदमी आ सकते हैं, ठीक है। जी फोर किसी भी छोर पर नहीं बैठी है। जी सिक्स पंक्ति के बीचों बीच बैठी है। देखो सात आदमी है, बीचों बीच कहां होगी, तीन इधर होने चाहिए और तीन इधर होने चाहिए। 207 गुणा 2 40 14, भैया 207 को आप 2 से गुणा करोगे तो 200 और 200 400 होते हैं और 7 और दूनी 14 होते हैं, तो 214 आएगा, दो सौ चार सौ चौदह, और 414 में एक जोड़ोगे ना तो 415 आएगा। देखो 207 को 2 से गुणा करो, 207 गुणा 2, 7 दूनी 14 का 4 का हासिल 1, 2 एकम 2 और 1, अच्छा 0 आ जाएगा यहाँ पे, सॉरी 1 आएगा, क्या आएगा 1 और 2 दूनी 4, 414, 414 में अभी एक और जोड़ोगे आप तो क्या आ जाएगा 415।
ठीक है ना। आयुष कुमार गुड इवनिंग, है ना। आपने तो चालीस पंद्रह दे दिया, चालीस पंद्रह कैसे होगा आराधना जी? नहीं होगा, चार सौ पंद्रह ही होगा, ठीक है। हाँ, कैलकुलेशन में गलती नहीं करनी भैया, बच्चों को क्या मारती है, कैलकुलेशन ही मारती है। कैलकुलेशन मत किया, कैलकुलेशन में गलती मत किया करो मेरे भाई। फिर क्या कह रहा है ये, जी फोर किसी भी छोर पर नहीं बैठी है, जी सिक्स पंक्ति के बीचों बीच बैठी है। बीचों बीच कहां होगी? तीन इधर होनी चाहिए और तीन इधर, एक दो और तीन ये रे और एक दो और तीन ये रे, यहां कौन आ जाएगी? जी सिक्स आ जाएगी, ठीक है, बीचों बीच हो गई भाई। जी सिक्स पंक्ति के बीचों बीच बैठी है, जी सिक्स जी टू के बाईं और तीसरे स्थान पर बैठी है, जी टू के बाईं और तीसरे स्थान पर होनी चाहिए, ठीक है ना। तो जी टू को कहां बिठा दूं मैं? यहां पे। तो बाएं पहला, बाएं दूसरा, बाएं तीसरा, यही कह रहा है बाएं और तीसरे स्थान पर बैठी है। जी सेवन और जी फाइव के बीच में केवल दो लड़कियां हैं। जी सेवन और जी फाइव के बीच में कितनी लड़कियां हैं? दो। तो मैं यहां तो बिठा दूं जी फाइव को और यहां किसको बिठा दूं? जी सेवन को। तो दो लड़कियां हो गई, एक तो ये और एक ये, ठीक है भैया। जी सेवन और जी फाइव के बीच में केवल दो लड़कियां बैठी हैं। जी सेवन जी सिक्स की सन्निकट पड़ोसन नहीं है, सिक्स और सेवन एक साथ नहीं होने चाहिए, ठीक है ना। ये था ना सेवन, हाँ, सिक्स और सेवन एक साथ नहीं होने चाहिए। देखो अभी इनके बीच में एक और भी आएगा, एक पड़ोसी नहीं है, ठीक है ना भैया, पड़ोसी बिल्कुल नहीं है ये। अब क्या रह गई, जी थ्री का सन्निकट पड़ोसी कौन है? अभी जी थ्री बिठाया कहां है अपन ने, वन आया है, टू आया है, फोर और फाइव आया, यहां कौन आ जाएगी? जी थ्री आ जाएगी, ठीक है। जी थ्री का सन्निकट पड़ोसी कौन है? जी सिक्स और जी सेवन, ये रहा जी सिक्स और G seven, A option. Sorry sir, कोई बात नहीं, गलतियां हो जाती हैं। ये देखो भैया अरेंजमेंट हो गई। अब देखो इसमें करना क्या होता है, जितना वो कहता जाए उतना कर दिया करो मेरे भाई, हो जाता है, है ना। नेक्स्ट देखो, एक निश्चित कूट भाषा में वॉयलेट को ये लिखा जाता है, मार्केट को ये लिखा जाता है, तो रॉकेट को क्या लिखा जाएगा? ठीक है, कोशिश करो करने की। सर जी थोड़ा सा साफ साफ लिखिए, साफ साफ लिख देंगे भाई, ठीक है ना। फिर से बनाऊं क्या इसको, तेरह का ये फिर से बनाऊं क्या इसको, कमेंट करके बताओ फटाफट। नहीं दिख रहा तो फिर से लिखूं। यहाँ जी वन है, जी सेवन है, G three, G six, G five, G four और जी टू, ठीक है। आगे से और खोल के लिख देंगे। वॉयलेट को दे रखा है ये और मार्केट को दे रखा है ये, R O C K E T. यहां दिख रहे हैं कि R O C K E T, देखो आर ये रहा, के ये रहा, ई ये रहा, टी ये रहा, ओ ये रहा, ठीक है। इसका मतलब इनमें से छांट के देना है, इनमें से छांट के देना है। या फिर देख लो एक बार कुछ और भी कर रखा है क्या, वी और टी, वी और टी दे रखा है, आई और जे दे रखा है। वी बाईस पे, वी कितने पे, बाईस पे और टी बीस पे, क्या किया माइनस दो। फिर उसके बाद आई कितने पे आता है, नौ पे, और जे कितने पे आता है, एक पे, क्या किया प्लस वन। फिर उसके बाद ओ पंद्रह पे और एम कितने पे आता है, एम कितने पे आता है भाई, तेरह पे, माइनस दो, माइनस दो प्लस वन माइनस दो। एल दे रखा है, एल में माइनस वन, एन में प्लस वन करोगे तो क्या आएगा, एम आएगा। माइनस दो प्लस वन माइनस दो प्लस वन। फिर देखो ई, ई पांच पे और सी तीन पे, क्या किया माइनस दो।
प्लस वन, यहाँ क्या किया, माइनस दो। टी कितने पे आता है, बीस पे आता है, और यू कितने पे आता है, यू कितने पे आ रहा है मेरे भाई, टी बीस पे और यू इक्कीस पे, क्या किया, प्लस वन। देखो माइनस दो प्लस वन, माइनस दो प्लस वन, माइनस दो और प्लस वन, यही काम कर दो। आर में माइनस दो करोगे तो पी आएगा, ओ आर अट्ठारह पे आता है, माइनस दो किया तो सोलह, सोलह पे क्या आएगा, पी। ओ कितने पे आता है, यहां क्या कर दिया, माइनस दो, अब क्या करना है, प्लस वन, ओ में प्लस वन किया तो क्या आएगा, पी। उसके बाद सी, सी में क्या करना है, माइनस दो, माइनस दो किया तो क्या जाएगा, ए। फिर क्या करना है, प्लस वन, क्या करना है, प्लस वन, के में प्लस वन किया तो एल। फिर क्या करना है, माइनस दो, माइनस दो किया ई में तो सी। फिर क्या करना है, प्लस वन, टी में प्लस वन किया तो U, P P A L C U, P P A L C U, चौदह का P P A L C U, first option is correct answer. ठीक है ना, आसान चीज है ना, बस ऐसे ही हो जाते हैं मेरे भाई। बस ये है कि अप्रोच सही लगाने की कोशिश करो। क्या करो, वैभव श्रीवास्तव, हाँ सर ठीक है। नेक्स्ट देखो वैभव जी, एक बार ट्राई कर लेना, वीडियो बाद में देख लेना एक बार, है ना, जब लाइव खत्म हो जाए ना तो एक बार और ट्राई कर लेना वीडियो देखने की, पूरा धीरे धीरे समझाया है, ठीक है। देखो एक कागज को मोड़ने का क्रम और मोड़ मोड़े गए कागज को काटे जाने का तरीका नीचे दी गई आकृति में प्रदर्शित किया गया है। खोले जाने पर यह कागज किस प्रकार दिखाई देगा? देखो ये कागज दे रखा है, इसको क्या करना है, खोलना है, इसको खोलना है ऊपर, पहले कहाँ खोलना है, ऊपर खोलना है। ऊपर खोलोगे तो ये इमेज कैसी बनेगी, ये इधर, ये इधर और ये इधर। गोला कहाँ जाएगा, गोला ऊपर जाएगा, पहले तो ये बनेगी। फिर उसके बाद में आप इसको इधर खोलोगे तो ये गोला इधर आएगा, ये सेम आकृति इधर आएगी, ये यहाँ पे ऐसा बनेगा और ये यहाँ पे ऐसा बनेगा। ये कौन से उसमें बन रही है चेक कर लो, ये तो होगा ही नहीं, ठीक है। ये गोला एक यहाँ और बनेगा, ठीक है, ये नहीं होगा, इसको चेक कर लो, ये इसका उल्टा है, ये भी इसका उल्टा है, ये सेम, ये बन जाएगी, नहीं ये नहीं बनेगी, इसमें गोले दो ही दे रखे हैं, यहाँ दो गोले और होने चाहिए थे, ये भी नहीं बनेगी, ठीक है। उसके बाद में इसको चेक करो, ये इसकी उल्टी, लेकिन ये उसका उल्टा नहीं दे रखा, ठीक है ना, इधर नहीं, ये भी ठीक है ना, यही बन जाएगी भाई, सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। ये इधर बनना चाहिए, कैसे बनना चाहिए, इधर देखो सेम आकृति बन रही है ना, सी, सी ऑप्शन हो जाएगा। कन्नू शर्मा डी नहीं होगा बेटा, ठीक है। देखो इसमें ना इसको ऐसे बनाया है, इसको ऐसे बनाना है, ठीक है ना। जब आप इसको इधर लेके जाओगे तो ये, ये जो लंब वाली लेखा है ये इधर तो बनेगी लंब वाली, ठीक है, लंब दीवार के पास होना चाहिए दोनों में, कहाँ होना चाहिए, दीवार के पास, ठीक है। पंद्रह का सी हो जाएगा।
इमेज अपने पास ये थी, कौन सी थी? ये वाली थी, ना कि वो वाली थी। सी सही होगा भाई, है ना, थोड़ा ध्यान से देखें एक बार, गलतियां मत करो भाई, ठीक है, एग्जाम बहुत निकट है, छोटी छोटी गलतियां नुकसानदायक हो जाती हैं। गुना और माइनस 27 और 35, क्या कह रहा है? दिए गए दो चिन्हों और दो संख्याओं को आपस में बदलने पर निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण सही नहीं होगा। ठीक है, क्या क्या बदलना है? गुणा और माइनस बदलना है, 27 और 35 बदलना है, तो समीकरण कौन सा सही नहीं होगा। ठीक है, बदल के देख लो भैया, 27 जगह 35 है ना, और 35 जगह 27 रख दो इस वाले ऑप्शन में, यहां रख रहा हूं मैं, देखो 27 जगह क्या रखना है? 35, 35, और भा, भाग का तो भाग ही रखना है, कोई चेंज नहीं करना। 7 का 7 रखना है, माइनस जगह क्या रखना है? गुना रखना है, फिर 6, गुना की जगह क्या रखना है? माइनस रखना है, 5 का 5 रखना है, ठीक है, प्लस का क्या रखना है? प्लस रखना है, और 35 जगह क्या रखना है? 27 रखना है। देखो 27 जगह क्या, 27 जगह 35 रख दिया, भाग की जगह क्या रखना था? भाग की जगह क्या रखना था? कुछ नहीं रखना था, भाग का भाग ही रखना है। माइनस जगह क्या रखना था? गुणा रख दिया, गुणा की जगह माइनस रख दिया, 5 का 5, प्लस की जगह प्लस और 35 जगह 35, इसका मान 53 आना चाहिए। ठीक है, कैलकुलेशन करो, इस कैलकुलेशन करो। सबसे पहले क्या देंगे? भाग, 35 में 7 का भाग दिया तो 7 पंजू 35, 5 आया, गुना इसको 6 से किया तो क्या आया? 30 आया। ठीक है, 30 में 27 जोड़ना है, ठीक है, तो 7 ये और 3 और 2 5, ठीक है, उसमें से माइनस पांच करना है, माइनस पांच किया तो 7 में से 5 गया तो 2 और 5 52, 53 के बराबर आया क्या? नहीं आया। पहला तो क्या हो गया? गलत हो गया। दूसरा क्या कह रहा है? 11 माइनस सात, तो 11 माइनस जगह क्या रखना है? गुना, 11 गुना 7, प्लस की जगह कुछ नहीं रखना, प्लस की जगह प्लस रखना है, 35 रखना है, क्या रखना है? 35 जगह क्या रखना है? 27, ठीक है, गुणा की जगह माइनस, और 420, 420 रख दो, यहाँ क्या है? डिवाइड, डिवाइड का डिवाइड ही रखना है, और 37 जगह क्या रखना है? 27 जगह 35। इसको सॉल्व कर लो, क्या कर लो? सॉल्व कर लो, 93 के बराबर आना चाहिए। ठीक है, कुमारी ए कैसे आएगा? कौन से का बता रहे हो भाई, ए कैसे आएगा? ठीक है, अभी मैं तो सॉल्व ही कर रहा हूं। सबसे पहले क्या करते हैं? भाग देते हैं, 35 का भाग दे दो बयालीस इसमें 420 में। देखो मैं दे रहा हूं, इधर देखना ध्यान से, 35 एकम 35, एक बार जाएगा, ठीक है, यहाँ क्या बच गया? 42 में से 35 गया तो क्या बच जाएगा? 7, ये हो जाएगा 70, जीरो उतार लिया तो 35 दूनी 70 होता है, 12 आ गया, क्या आ गया? 12। फिर उसके बाद में क्या करते हैं? गुना, 11 7 77, 77 में 27 जोड़ दो तो 7 आएगा, 7 में 27 जोड़ दो, क्या जोड़ दो? 7 में 27, सात ग्यारह सात सतहत्तर, सतहत्तर में जोड़ना है 27, जोड़ दो, सात और सात चौदह का चार का हासिल एक, सात दो नौ और एक दस, एक सौ चार, एक सौ चार में से भी आपको 12 और माइनस करना है, 104 में से 12 माइनस कर दो, 4 में से 2 गया तो 2, और यहाँ 9 रह गया, 9 में से 1 गया तो क्या यहाँ क्या है 10, 10 में से एक, एक गया तो 9, बानवे आ रहा कितना आना चाहिए था? 93, ये भी गलत हो गया, दोनों क्या हो गए? गलत, न तो एक और न ही दो, न तो एक और न ही दो।
श्रीवास्तव जी तुक्का, कौन से का तुक्का लगाया है भाई? सोलह का तो भैया बी आ रहा है, देख लो आप चेक करके, है ना। नोटबुक और पेन साथ लेके बैठा करो मेरे भाई, नोटबुक और पेन साथ लेके बैठा करो, ठीक है ना। आपको मैं बहुत आसान और बहुत शानदार तरीके से एक एक चीज आराम से बता रहा हूँ कि कैसे क्या सॉल्व करना होता है, ठीक है ना। बी आंसर आएगा इसका, एक और दो दोनों फॉलो नहीं करेंगे। इसको सॉल्व किया तो क्या आया, 52 आया। क्या आया था, 52 आया है। आना क्या चाहिए था, 53, ये गलत हो गया। इसको सॉल्व किया तो क्या आया है, 92 आया है, 93 आना चाहिए था, नहीं आया, ठीक है ना। एक और बी दोनों ही फॉलो नहीं करेंगे, ठीक है। हाँ पहले बताया सर। नेक्स्ट देखो, दो चिन्हों को प्लस और गुणा को आपस में बदल दिए जाने पर समीकरण का मान क्या होगा, ठीक है। 25 गुणा की जगह क्या रखना है, प्लस पांच, प्लस की जगह क्या रखना है, गुणा, गुणा चार, और भाग का तो भाग ही रखना है, और माइनस दस बराबर पूछा है क्या आएगा। सबसे पहले क्या सॉल्व करते हैं, भाग सॉल्व करते हैं। दो का भाग दिया चार में तो क्या आया, दो आया। दो का भाग चार में दिया तो दो आया। अब क्या सॉल्व करते हैं, प्लस, गुणा तो है ही नहीं, पच्चीस और पांच तीस, तीस और दो बत्तीस, कुछ गलती कर दी क्या, पच्चीस प्लस पांच ठीक है, प्लस की जगह क्या रखना है, गुणा रखना है, रख दिया भाई गुणा। अच्छा अभी गुणा और करना है, ठीक है भाई रुको, फिर से रख रहा हूं, क्या रख रहा हूं फिर से देखो, पच्चीस का पच्चीस रखना है, ठीक है, गुणा और प्लस को बदलना है, तो गुणा की जगह क्या रख दूं, प्लस पांच, ठीक है, प्लस क्या रख दिया पांच, प्लस की जगह रखना है गुणा, गुणा चार, गुणा क्या चार। अब भाग देना है दो का, भाग किसका देना है दो का, और माइनस टेन। अब देखो चार में भाग दिया दो का तो क्या आया दो, और पांच दूनी, अब गुणा करेंगे तो पांच दूनी दस, ये क्या है पच्चीस, और माइनस का दस, दस से दस कट जाएगा, क्या रह जाएगा पच्चीस। C option. Vaibhav Srivastava A, Kannu सही है पच्चीस। सर जी कल से पेन कॉपी साथ में लेके आएंगे आपकी क्लास में, जरूर आना भाई, है ना। अगर एग्जाम क्रैक करना है और reasoning पढ़नी है ना तो बिना कैलकुलेशन के कभी पॉसिबल नहीं है मेरे भाई, ठीक है। नेक्स्ट देखो, इस विकल्प का चयन करें जो तीसरे अक्षर समूह से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा अक्षर समूह पहले समूह से संबंधित है। इन दोनों में जो रिलेशन है वो आगे ढूंढना है, इसका किसके साथ होगा, ठीक है। ढूंढ दो भाई क्या कर रखा है। देखो इधर देखो, मैं बता दूं क्या कर रखा है। एल बारह पे और ओ पंद्रह पे, बारह और तीन पंद्रह, एक और तीन चार, दो और तीन पांच, पीछे से तीन तीन जोड़ना है, तो आर में तीन जोड़ दो। आर कितने पे आता है, आर कितने पता है अट्ठारह, अट्ठारह में तीन जोड़ा तो क्या आएगा इक्कीस आएगा।
क्या आएगा? इक्कीस। इक्कीस पे कौन आता है? यू. यहाँ पे यू आया। जी में क्या जोड़ना है? तीन। जी आता है सात पे सात और तीन, दस। दस पे क्या आ जाएगा? जे। ए में तीन जोड़ दो, ए एक पे और तीन चार, क्या आ जाएगा? डी। यू जे डी, जोन से ऑप्शन में दे रखा है वो सही है, यू जे और डी, बी ऑप्शन। सर आपकी क्लास कितने बजे होती है? रोज छह से सात होती है भाई एसएससी की, है ना, एसएससी की छह से सात होती है। ए नहीं होगा, बी होगा भाई, यू डे यू जे और डी। देखो आर में तीन जोड़ना है, आर में क्या जोड़ना है? तीन, तो आर अट्ठारह और तीन इक्कीस पे क्या आता है? यू। जी में सात जोड़ना है, जी में क्या जोड़ना है? सात, सात और तीन दस पे जे, ए में तीन जोड़ना है, ए एक और तीन चार, चार पे डी आता है, ठीक है, बी। नेक्स्ट देखो, दिए गए विकल्पों में से अक्षर समूह का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकता है। देखो एक सीरीज दे रखी है, क्या दे रखी है? सीरीज, और सीरीज किसकी है? लेटर सीरीज दे रखी है। आर अट्ठारह पे आता है और एन किस पे आता है? चौदह पे। अट्ठारह में से चार गए तो चौदह, चौदह में से चार गए तो दस, दस पे जे आता है और जे दस पे, दस में से चार गए तो छह, छह पे कौन आता है? एफ, एफ और एफ आता है छह पे, छह में से चार गए तो दो, दो पे क्या आएगा? बी। माइनस चार माइनस चार कर रहा है। नेक्स्ट देखो एन आता है चौदह पे, चौदह और दो सोलह पे पी, सोलह और दो अट्ठारह पे आर, अट्ठारह और दो बीस, बीस पे कौन आएगा? टी, और बीस और दो बाईस, बाईस पे बी आएगा। एफ टी कौन सा ऑप्शन दे रखा है? D option is correct answer, ठीक है। नेक्स्ट देखो, सात लड़कों A B one B two B three B four B five B six और बी सेवन की आयु की तुलना की गई है। सभी लड़कों की आयु भिन्न है। बी फोर की आयु तीन लड़कों से कम है, ठीक है। बी फोर की आयु कितनों से कम है? तीन से। बी फोर लिख दिया यहाँ पे और इसके ऊपर तीन और आएंगे, एक दो और तीन, ठीक है। बी फोर की आयु तीन लड़कों से कम है। बी वन की आयु केवल बी सेवन और बी थ्री से अधिक है। यहां अलग लिख लो इसको, बी वन लिख लो और यहां पे क्या क्या लिखना है? बी वन की आयु केवल बी सेवन और बी थ्री से अधिक है, बी सेवन और बी थ्री। अब इसमें यही पता किसकी कम है और किसकी ज्यादा है, बी थ्री और बी सेवन से अधिक इतना कहा है बस इसने, ठीक है। बी फाइव की आयु बी सिक्स से अधिक, बी फाइव की आयु किससे अधिक है? बी सिक्स से। तो यहां मैंने लिख लिया बी फाइव, बी फाइव की आयु किससे अधिक है? बी सिक्स से, ठीक है भाई। बी फाइव की आयु बी सिक्स से अधिक किंतु बी टू से कम है, बी टू से क्या है? कम है, तो यहां क्या आ जाएगा? बी टू आ जाएगा, ठीक है, बी टू से कम है। अब देखो क्वेश्चन हो गया पूरा। अब तीन लड़के इसके ऊपर आने, तो मैं यहां क्या लिख देता हूं? बी टू लिख दिया, बी फाइव लिख दिया और बी सिक्स लिख दिया। क्या लिख दिया? बी सिक्स। फिर कौन आ गया? बी फोर। इसका काम हो गया, इसको हटा दो, ठीक है। तीन लड़कों से ऊपर, तीन लड़के ऊपर थे ना बी फोर के, अब बी वन बी टू और बी थ्री बच गया। यहां लिख लो बी वन, यहां क्या लिख लो बी टू और यहां क्या लिख लो B three, sorry B seven है ये।
ठीक है, क्या पूछा है, कितने लड़कों की आयु बी सिक्स से कम है? बी सिक्स कहाँ है? ये रहा, एक दो तीन और चार, ऑप्शन दे रखा है डी, ये रहा, दिख गया ना, मतलब कुमारी जी डी आएगा भैया, तुक्का मत मारो, क्या मत मारो, तुक्का मत मारो, अरेंजमेंट सही करके देखो एक बार, ठीक है। जैसा वो कहता जाए वैसा करता जा, जैसा वो कहता जाए ना वैसा करते जाओ, रिलेशन सही निकालने की कोशिश करो मेरे भाई, है ना, ऐसे तुक्के नहीं मारने चाहिए। कुछ कंबल तकिए हैं, <clears throat> ये मैंने बना लिया कंबल, और कुछ कंबल क्या है, तकिए हैं, ठीक है मेरे भाई। सभी तकिए कुशन हैं, सभी तकिए क्या हैं, कुशन हैं, तो तकिए किसके अंदर आ जाएंगे, कुशन के अंदर आ जाएंगे। सभी तकिए क्या हैं, कुशन, सभी तकिए क्या हैं, कुशन है। फिर क्या कह रहा है, कुछ कंबल के कुशन होने की संभावना है, कुछ कंबल के कुशन होने की संभावना है, सही कह रहा है। और पॉजिटिव जो पॉसिबिलिटी केस होता है ना वो पॉजिटिव डायग्राम में सही होता है, ठीक है मेरे भाई। तो ये क्या हो गया, सही हो गया। कुछ कुशन तकिए हैं, कुछ कुशन तकिए हैं क्या, कुछ कुशन तकिए हैं, बाहर से अंदर जा रहे हो, कुछ का केस फॉलो करता है मेरे भाई, है ना, तो ये भी सही हो जाएगा केवल, ठीक है ना। निष्कर्ष एक और निष्कर्ष दो दोनों अनुसरण करते हैं, ठीक है, फर्स्ट और सेकंड दोनों सही। करनू सही है भाई बेटा आपका। नेक्स्ट देखो, ये कागज दिया है, क्या दिया है, कागज के एक टुकड़े को मोड़े जाने का क्रम और जिस तरीके से मोड़े हुए कागज को काटा गया है उसे निम्नलिखित आकृतियों में दिया गया है। अनफोल्ड होने पर कागज को खोलने पर यह कागज कैसा दिखाई देगा, क्या देगा, कागज दिखाई। देखो मैं इसकी इमेज बना देता हूं मेरे भाई, क्या बना देता हूं, इमेज। देखो पहले कागज को यहां से यहां बंद किया गया है, जब इसको यहां से यहां खोलोगे ना तो इसके ऊपर एक ऐसा बन जाएगा, ठीक है ये। फिर उसके बाद में आप इस पूरे को ऊपर खोल के लेके जाओगे, यहां से आप इसको कहां लेके जाओगे, ऊपर लेके जाओगे, तो एक ऐसा का ऐसा सेम ऊपर बन जाएगा, ये इधर, ये इधर और ये इधर, ठीक है। सिर्फ इतना ही बनेगा, सिर्फ इतना ही बनेगा। जॉन ऑप्शन दे रखा है वो सही है, ये तो होगा नहीं, इसमें तो बहुत सारे दे दिए, ये भी नहीं होगा, ठीक है ना, इसमें भी बहुत सारे दे रखे हैं, ये भी कैसे भी नहीं होगा, बी ऑप्शन। अप्रोच सही लगाओगे ना मेरे भाई तो सही हो जाएगा, ठीक है ना। कोशिश करो करने की, हो जाओगे, सफल भी हो जाओगे, लेकिन बस रोज क्लास देखनी है सर की, है ना। एक निश्चित कूट भाषा में आर ई ए डी एस को आई वी जेड डब्ल्यू एच के रूप में लिखा जाता है और F R I B C को U I R Y X के रूप में लिखा जाता है। उसी कूट भाषा में जी एच के टी एक्स को किस रूप में लिखा जाएगा? ठीक है मेरे भाई, कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है, आप देख सकते हो कितने सारे आते हैं, है ना। सही अप्रोच लगानी है। देखो I they, are दे रखा है और आई दे रखा है, ठीक है, फिर के बाद ई दे रखा है और वी दे रखा है, ए दे रखा है और जेड दे रखा है। मैंने पता है क्या सोचा है इसको देख के, दस को सर पेपर है बेटा, दस को पेपर है, दस बहुत दूर है अभी, ठीक है। चार क्लास हो चुकी है और दस तारीख तक दस और हो जाएंगी, चार और दस चौदह क्लास है। चौदह क्लास में आप कितने सारे प्रश्न कर लोगे आप, ठीक है ना, कि जिसकी कोई लिमिट नहीं है। और उससे ज्यादा पे, पे, बनते बनिए तरीके, सारे पेपरों में सारे तरीके जुड़ जाते हैं, जितना भी मैक्सिमम तरीके बनते हैं। आप सारी क्लास देखो एक बार, मैं डेफिनेटली श्योर कहता हूं आपके पच्चीस में से पच्चीस परसेंट reasoning के सही होंगे उसमें, ठीक है। लेकिन उसके लिए आपको स्ट्रगल करना पड़ेगा, क्लास देखनी पड़ेगी, रोज आना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कि तरीका क्या है, ठीक है ना। देखो डी का क्या दे रखा है डब्ल्यू, और एस का क्या दे रखा है एच। मुझे जहां तक याद है, ये आप लोगों को पता होगा, नहीं है तो मैं बता देता हूं, अपोजिट लेटर दे रखा है। आर का अपोजिट होता है आई, ई का होता है वी, ए का होता है जेड, डी का होता है डब्ल्यू और एस का होता है एच। आगे देख लो, चाहे ये दे रखा होगा। एफ का अपोजिट होता है you, father uncle बोलते हो आप लोग। आर का क्या होता है आई, है ना, आर का आई होता है, आई का क्या होता है, आर का आई, अच्छा, और आई का क्या हो जाएगा आर, बी का वाई और सी का एक्स। इसको देख के कंफ्यूज मत होना भाई, आर आई आर आई दे रखा है, आप सोचो कहीं उल्टा कर दिया हो, उल्टा नहीं किया है मेरे भाई। आर का अपोजिट क्या होता है आई, और आई का क्या होता है आर, बी का वाई होता है और सी का एक्स। सबके अपोजिट लेटर लिखने हैं। जी का अपोजिट क्या होता है टी होता है, जी टी, ठीक है। एच का अपोजिट क्या होता है एस होता है। के का क्या होता है पी होता है। टी का क्या होता है जी होता है, और एक्स का क्या होता है सी। एस का क्या होता है C. T S P G C, जौन से ऑप्शन में दे रखा है वो सही है, चेक करो कौन से में दे रखा है, जल्दी चेक करो मेरे भाई। T S P G C, T S P G C पहला ही ऑप्शन दे रखा है, ठीक है। अब क्यों बी दे रहे हो भाई, T S P G D दे रखा है, नहीं होगा मेरे भाई, है ना, नहीं होगा। नेक्स्ट देखो, उस विकल्प का चयन करें जिसमें दो संख्याएं उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार संख्या युग में दी गई संख्या से संबंधित है। देखो चार सौ सोलह दिया है, फिर छह सौ चौदह दिया है, ठीक है। ऐसा रिलेशन आगे दो संख्याओं में देखना है किस किस में है। देखो अब आप लोग क्या करते हो, प्रश्न देखा और सीधा क्या करते हो तो डिफरेंस निकालोगे। क्या निकालोगे, डिफरेंस निकालोगे, या फिर स्क्वायर क्यूब ढूंढोगे, या फिर कुछ और तिगड़मबाजी लगाओगे। एक बार मेरे भाई एक बार कोशिश तो कर ली होती कि प्रश्न में कुछ आंसर छिप रहा हो, <clears throat> प्रश्न में क्या आंसर छिप रहा हो। देखो आंसर क्या है, चार एक छह दे रखा है, ठीक है ना। छह को उठा के आगे रख दिया, बस क्या रख दिया, छह को उठा के चार एक और छह दे रखा है, छह को उठा के आगे रख दिया, फिर उसके बाद एक और फिर उसके बाद चार, ठीक है, उल्टा कर दिया। क्या कर दिया, उल्टा। छह एक चार एक छह, चार एक छह, छह को यहां लेके आया, एक का यहीं रखा और चार को यहां ले गया। ऐसा ऑप्शन चेक कर लो जो कर रखा हो।
पांच को पीछे ले गया, ठीक है। फिर उसके बाद देखो दो को बीच में रख दिया, दो बीच में नहीं आएगा, गलत पहला ऑप्शन। तीन आठ चार, आठ चार और तीन, देखो तीन को पीछे ले गया है, आठ और चार में कोई चेंज नहीं किया है, ठीक है। इसको चेक करो, दो आठ छह, छह आठ दो, ये सही है, ये सही है। देखो दो आठ छह, छह को यहां रखा, दो को आठ को यहां रखा और दो को यहां, <clears throat> छह आठ दो, सेम इसके जैसा ही है ना, चाहे यहां रख के देख लो, चार एक छह, फिर छह एक और चार, सेम है ना मेरे भाई। यहां बीच वाली संख्या बीच में थी, यहां भी बीच वाली बीच में ही है, आगे पीछे वाली को चेंज कर दिया, आगे पीछे वाली को चेंज कर दिया, क्या ऑप्शन हो जाएगा? डी, सी, सी होगा मेरे भाई, क्या होगा? सी। देखो छोटी छोटी गलतियां मत करो। प्रियंका चौधरी बी कैसे भी नहीं होगा बेटा, है ना, सी ही होगा। <clears throat> देखो आठ यहां बीच में रख दिया, आठ बीच में कैसे आ जाएगा, है ना, आठ यहां बीच में था तो यहां भी बीच में आना चाहिए था ना। इसने तो क्या किया, सिर्फ तीन को पीछे ले गए, आठ और चार में तो कोई परिवर्तन ही नहीं किया, है ना। हाँ सी होगा, सही अप्रोच लगाओ बेटा। दिए गए विकल्पों में से आकृति का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। पहले ये इधर था, फिर इसको ऊपर सरका दिया, इसके बाद यहां लेके आया, ठीक है। फिर इस वाले को और ऊपर सरका दिया, ठीक है, इसको कहां सरका दिया, और ऊपर, और इस वाले को इधर घुमा के और इस वाले को नीचे घुमा दिया, ठीक है। नेक्स्ट देखो, उसके बाद में क्या किया है, इसको कहां ले गया है, यहां पे ले गया है, इसको घुमा के यहां रख दिया और फिर इसको उल्टे वाले को ऊपर करके इधर लाया एक और, ठीक है ना। फिर <clears throat> फिर क्या किया है, इसको घुमा के जो यहां शुरुआत में था वो कहां आ गया, ये रहा, ठीक है। अब कहां आना चाहिए, यहां आना चाहिए। कौन से ऑप्शन में आ रहा है, इसमें भी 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 आ रहा है, सब में आ रहा है, ठीक है। उसके बाद देखो ये एक दूसरे के अपोजिट है तो यहां भी अपोजिट होने चाहिए। ये कैसे होने चाहिए, इधर आना चाहिए, इधर और इधर, ठीक है। उसके बाद में कैसा आना चाहिए, एक मिनट, ये आना चाहिए ऐसा, यहां पे ये ऐसा, और नीचे वाला कैसा आना चाहिए, ये इसका अपोजिट आना चाहिए, कोई भी एक दूसरे के सामने नहीं होना चाहिए। फिर उसके बाद बीच वाला ये ऐसे, तो ये कैसे हो जाएगा, ऊपर खड़ा हो जाएगा, इसको ऐसा आना चाहिए, ठीक है मेरे भाई। उसके बाद में तीन, यहाँ पांच है तो अब छह आने चाहिए। ये ऐसा दे रखा है तो सामने इसका कैसा होना चाहिए, <clears throat> ऐसा होना चाहिए, अपोजिट होना चाहिए, जिसका मुंह क्या हो, इधर हो, ये इधर हो। फिर उसके बाद इसके सामने सीरीज में घूमेगा तो ये कैसा होना चाहिए, इधर 90 डिग्री घुमा हुआ होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद फिर नीचे इसका अपोजिट होना चाहिए सामने वाले का, तो ये ऐसा होना चाहिए। ऑप्शन चेक कर लो कौन सा दे रखा है, कौन सा दे रखा है, ये इसमें इधर घूम गया, ये नहीं होगा। इसको देखो, ये सही है, ये सही है, इसमें इधर था क्या, ये इधर घूम रहा है, ये भी गलत हो जाएगा। इसको चेक करो, <clears throat> ये है, ये है, ये भी सही है, इधर घूम रहा है, ये इधर घुमा हुआ है, ये इसका मुंह इधर है, ये भी नहीं होगा। फोर्थ ऑप्शन बच गया डी, प्रियंका जी डी सही है बिल्कुल बेटा।
डी एकदम सही है, ठीक है ना। बहुत ही शानदार प्रश्न थे आज के, है ना। और ये मॉडल पेपर जो मैं आपको यहाँ पे करवा रहा हूँ ना, इन पेपरों से आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी। सारे पेपर बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं आपके लिए, इसलिए मेरे भाइयों रोज वीडियो को देखो, ज्यादा से ज्यादा शेयर करो ताकि ताकि आपके जितने भी भाई बहन जो भी तैयारी कर रहे हैं सबको हेल्प मिल सके, है ना। और रोज शाम को अपनी क्लास सात, छह से सात रोज हुआ करेगी जब तक आपके पेपर नहीं हो जाएंगे, ठीक है ना। मैं चाहता हूं कि हर बच्चा सेलेक्ट होकर यहां से जाए, ठीक है। उसके बाद मैं आपको एक प्रश्न देता हूं आज का, आज का क्या एक प्रश्न देता हूं मैं आप लोगों को, जिसका जवाब मैं आपसे कल की क्लास में पूछूंगा। प्रश्न सवाल मेरा यह है, <clears throat> B A T, bat को ये लिख रहा है, ठीक है। उसके बाद C D O, C D O को इसने लिखा है, <clears throat> ठीक है। बी ए टी को लिखा है पच्चीस छब्बीस सात, सी ओ डी को लिखा है चौबीस तेईस और बारह। क्लॉक के क्वेश्चन करवाओ, क्लॉक के भी करवाएंगे बेटा, है ना, क्लॉक के भी करवाएंगे। नेक्स्ट जो मॉडल पेपर देखो, मॉडल पेपर चल रहे हैं जिसमें जो प्रश्न आ जाता है वो मैं आपको करवा देता हूं, ठीक है। कल हो सकता है कल की क्लास में क्लॉक का पेपर मिल जाए, प्रश्न मिल जाए, कल की क्लास देख लेना जो हुई है, ठीक है। कल मैंने सवाल करवाए थे, कल की जो क्लास थी दो घंटे के आसपास क्लास है, उसमें क्लॉक के क्वेश्चन है, ठीक है। तो आपसे कोड पूछा है एम आई पी का, एम आई पी का कोड क्या होगा? यदि किसी कोड भाषा में बैट को ये लिखा जाए, सीओडी को ये लिखा जाए, तो एमएपी को क्या लिखा जाएगा? हेलो देवीलाल, हेलो, ठीक है भाई देवीलाल जी, हेलो आपको भी, ठीक है। इसका आंसर बता दो सारे, ठीक है, जल्दी करो भाई, आंसर देने की कोशिश करो सारे बच्चे। चलो मैं दे देता हूं। बी का अपोजिट क्या होता है? वाई, वाई आता है ट्वेंटी फाइव पे। ए का अपोजिट जेड होता है छब्बीस पे आता है। टी का अपोजिट क्या होता है? जी सात पे आता है। सी का अपोजिट क्या होता है? एक्स चौबीस पे, डी का डब्ल्यू तेईस पे, और ओ का एल होता है जो बारह पे। एम का अपोजिट क्या होता है? एन, जो आता है चौदह पे। आई का क्या होता है? आर, जो आता है अट्ठारह पे। पी का क्या होता है? के, के क्या आता है? ग्यारह पे। अपोजिट लेटर का नंबर दे रखा है, क्या दे रखा है? अपोजिट लेटर का नंबर दे रखा है। क्लॉक का क्वेश्चन देखो भाई, एक करवा देते हैं क्लॉक का भी, ठीक है। दो बजकर तीस मिनट पर, ठीक है ना, थीटा बराबर पूछा है, थीटा का अर्थ होता है कौन ज्ञात कीजिए। दो बजकर तीस मिनट पर, सर मेरो पेपर अट्ठारह मई को है, कोई दिक्कत नहीं है भैया, अट्ठारह मई तक आपके बीस मॉडल पेपर हो जाएंगे। बीस मॉडल पेपरों में आपके बहुत सारे प्रश्न मिल जाएंगे, पांच सौ प्रश्न हो जाएंगे, पांच सौ से छह सौ प्रश्न। अब पांच सौ छह सौ प्रश्न जब हो जाएंगे तो बचेगा ही क्या आपका मेरे भाई, है ना। सारे टॉपिक सारे लॉजिक लग जाएंगे आपके पांच सौ छह सौ, पांच सौ छह सौ क्वेश्चनों में, ठीक है। दो बजकर तीस मिनट पर, ठीक है, घड़ी की दोनों सुइयों के मध्य कोण ज्ञात कीजिए। हम सब जानते थीटा बराबर एक फॉर्मूला होता है, थीटा बराबर eleven by two into M minus thirty into H, ठीक है। एच क्या होता है? घंटे वाला समय, और एम क्या होता है? मिनट वाला समय। एच की वैल्यू क्या है? दो, और एम की क्या है? थर्टी। थीटा का निकालना है, सॉल्व कर दो, ग्यारह बट्टे दो गुणा एम की वैल्यू तीस माइनस माइनस तीस इंटू एच की वैल्यू क्या है? दो। दो से काट दो, तीस को पंद्रह बार कट जाएगा, पंद्रह एकम पंद्रह का पांच का हासिल एक, पंद्रह एकम पंद्रह और एक सोलह, एक सौ पैंसठ माइनस तीस दूनी साठ, एक सौ पैंसठ में से साठ गया तो क्या बच जाएगा? एक सौ पांच डिग्री आंसर। ठीक है मेरे भाई। प्रियंका कहां से हो आप? दिख रहा है ना मेरे भाई? अरे बातें मत करो भाई आपस में, है ना, ध्यान दे लो क्वेश्चनों पे, आपके लिए करवा रहा हूं मैं। एक और देखो, पांच व छह के मध्य, पांच व छह के मध्य सत्तर डिग्री का कोण कब बनेगा? पांच व छह के मध्य सत्तर डिग्री कोण कब बनेगा? सर कल, कल मेरा पेपर है, तीन बारह के मध्य डिग्री कोण बनेगा? तीन बारह के मध्य कितना? तीन बारह के मध्य भी करवा देंगे भाई। सर कल मेरा पेपर है। क्यूट पायल कोई बात नहीं, अगर कल आपका पेपर है तो बेटा चार क्लास मेरी पहले की हो चुकी है, एक ये हो गई, चार पांच क्लास आप देख लीजिए, आपको बहुत हेल्प मिलेगी, ठीक है ना। पांच व छह के मध्य कोण ज्ञात करो, फॉर्मूला अपने पास है theta is equal to eleven by two into M minus thirty into H, ठीक है मेरे भाई। <clears throat> एम की वैल्यू इस बार फाइंड करनी है, थीटा की वैल्यू दे रखी है सत्तर, थीटा की वैल्यू क्या दे रखी है, इधर देखो, इधर लिख देता हूं, थीटा बराबर दे रखा है सेवेंटी डिग्री, ठीक है। एम बराबर पूछा है, एम की वैल्यू ज्ञात करनी है और एच की वैल्यू क्या दे रखी है, एच की दे रखी है पांच व छह के मध्य। मेरे भाइयों जब भी कभी ऐसा प्रश्न आए ना, पांच व छह के मध्य, हमेशा छोटे वाला टाइम लेते हैं। कौन से लेते हैं? छोटा वाला टाइम लेते हैं, क्योंकि पांच व छह के मध्य ज्ञात करना है तो पांच को लेंगे, छह ले लिया तो छह व सात के मध्य कौन ज्ञात हो जाएगा, क्या लेंगे? पांच, ठीक है। थीटा की वैल्यू कितनी दे रखी है? सत्तर बराबर ग्यारह बटे दो गुणा एम माइनस तीस इंटू एच की वैल्यू क्या लेनी है? पांच, तीन पंचू पंद्रह कितना हो जाएगा? डेढ़ सौ, डेढ़ सौ को मैं इधर लेके आऊंगा, इधर माइनस का, इधर क्या हो जाएगा? प्लस का, एक सौ पचास प्लस सत्तर बराबर ग्यारह बट्टे दो गुणा एम, सत्तर और पचास कितने हो गए? दो सौ बीस, ठीक है। दो सौ बीस को दो सौ बीस लिख दो यहाँ पे, दो सौ बीस बराबर eleven by two into M. अब एम की वैल्यू ज्ञात करनी है, इलेवन बाई टू भी इधर आएगा, इलेवन बाई टू कहां आएगा? इधर आएगा, तो दो का दो गुणा होकर ग्यारह का भाग लगेगा, दो से गुणा किया बाई दूनी चौवालीस, चार सौ चालीस, चार सौ चालीस में भाग दे दो किसका? ग्यारह का, ग्यारह चौक चौवालीस, चालीस, चालीस आ जाएगा, क्या जाएगा? चालीस बार जाएगा, कितने बार जाएगा? चालीस बार। ये क्या आया है? मिनट आया है। ये किसकी वैल्यू आई है? मिनट की वैल्यू आई है, अर्थात पांच बजकर चालीस मिनट पर बनेगा भाई, पांच बजकर चालीस मिनट पर।
पांच चालीस आंसर होगा इस क्वेश्चन का, ठीक है, समझ गए ना। बारह तीस से क्यूट पायल ऑफिशियल, बारह तीस क्या है, देखो आप वीडियो में अंत तक बने रहा करो, ठीक है। जो मैं करवा रहा हूं वो आप रोज देखो, उसमें क्लॉक के, क्यूब के, डाइस के, कैलेंडर के, कोडिंग डिकोडिंग के, आपके डिस्टेंस एंड डायरेक्शन के, ठीक है, सारे प्रश्न मिलेंगे, ठीक है ना, सारे प्रश्न आपको मिलेंगे। आप बस रोज क्लास देख लिया करो, रोज क्या देख लिया करो, क्लास। और जो पुरानी क्लास हो गई उनमें आप देखो, आपको बहुत हेल्प मिलेगी, सारी क्लासें हेल्पफुल है। और अगर आपको अच्छे नंबर लाने हैं तो मेरे साथ रोज जुड़े रहिए prep n crak पर, अंत तक मेरी वीडियो देखिए, ठीक है। मैं आपको बहुत अच्छा कंटेंट लेके आता हूं। मैं जो भी पॉसिबल प्रश्न आपको मिल रहे हैं, मैं चाहता हूं कि भाई जो भी पॉसिबल प्रश्न आए, है ना, आपके जो संभावित प्रश्न बन रहे हैं कि भाई ये आ सकता है एग्जाम में इस बार, क्योंकि मुझे बहुत एक्सपीरियंस है, मैंने बहुत सारे एग्जाम देखे हैं मेरी लाइफ में, मैंने भी एग्जाम दिए, तो मैं आइडिया है कि भाई ये एग्जाम आ सकता है, ठीक है। तो मैं चाहता हूं कोई ना कोई प्रश्न जरूर फंसेगा और मैं बता दूंगा आपको कि ये देखो मेरे पढ़ाई हुए में से आया है। मैं आपको एक दिन जरूर बताऊंगा जब आप एग्जाम देखा भाई ये मैंने करवाया हुआ है, ठीक है साथियों। इसलिए मेरे साथ रोज वीडियो में आप बने रहा करो, बहुत सारे प्रश्न मैं आपके लिए रोज लेकर आता हूं। आज की वीडियो यहीं को विरा-, आज के लिए यही विराम देते हैं, बाकी मिलते हैं कल छह से सात, ठीक है। नमस्कार, धन्यवाद।